सौ बार किया रिवीजन ये किताब पढ़कर पास की UPSC सुधार लिए गलती और बन गई IAS एश में IAS IPS बनने का ख्वाब संजो कर UPSC सिविल सेवा परीक्षा UPSC की तैयारी में लोग दिन राद एक कर देते हैं लेकिन कई बार छोटी छोटी गलतियां उनके सपने की राह में रोडा बन जाती है उत्तराखंड की रहने वाली एक IAS अधिकारी है मीना करणवाल वह अपनी एक गलती की वजह से दो बार रिजेक्ट हो गई थी आईए जानते हैं उनकी सक्सस स्टोरी के बारे में मीना करणवाल की कहानी से UPSC की तैयारी करने वाले काफी टिप्स ले सकते हैं उत्तराखंड के देहरादून की रहने वाली IAS मीना करणवाल साल 2019 बैच की महाराश्ट्र कैडर की अफसर है वह वर्तमान में चीफ एक्जेक्यूटिव ऑफिसर जेपी नान देड है इससे पहले वह नंदूर बार की प्रोजेक्ट, ओफिसर, कम, असिस्टेंट कलेक्टर थी मीनल करणवाल की स्कूलिंग सेंट जोसेफ कॉलेज से हुई है जबकि ग्रेजुएशन की पारहाई दिल्ली युनिवरसिटी के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से किया है बचपन से ही मीनल का सपना आईएस करने का था इसलिए उन्होंने करियर को लेकर भटकने की बजाए ग्रेजुएशन पूरा होते ही युपी एससी की तयारी के लिए खुद को समर्पित कर दिया मीनल करणवाल अपने एक मीडिया इंटर्वियू में बताती हैं कि उन्होंने अपने तीसरे अटेंप्ट की तयारी के दौरान NCRT बुक्स पर अच्छी तरह फोकस किया उसे काइदे से परहा इसके बाद नतीजा सब के सामने है वह 2018 के अटेंप्ट में All India 35 रैंक के साथ UPSC क्लियर करके IAS अधिकारी बनी